Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी रेसिपी, बिल्कुल सिंपल ट्रिक्स और टिप्स के साथ मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज हम बनाएँगे मावा केक। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो कुछ सामग्री हमने यहाँ पे ले ली है केक के लिए। तो हम यहाँ पे सबसे पहले लेंगे कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पे कंडेंस मिल्क मैंने 200 ग्राम ले लिया है। आपको ये किसी भी केक शॉप में जहाँ पे मटेरियल मिलता है वहाँ मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैंने 100 ग्राम मैदा लिया है और उसी के साथ मैंने यहाँ पे 100 ग्राम मावा लिया है। तो ये सादा मावा है फ्रेंड्स, ये भी आपको जहाँ पे केक का मटेरियल मिलता है वहाँ पे आराम से मिल जाएगा। अब साथ में मैंने कुछ काजू बादाम लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। अब मैंने वन टीस्पून यहाँ पे लिया है बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून यहाँ पे बेकिंग सोडा लिया है। और इसी के साथ अब हम लेंगे one fifty M L milk और यहाँ पे तीन टेबलस्पून हमने लिया है बटर। तो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे रूम टेम्परेचर पे ही लेनी है। उसके साथ हमने लिया है वैनिला एसेंस चार से पाँच बूंदे। तो अब हम ले लेंगे एक बर्तन जिसमें हम बैटर बनाने वाले हैं। तो उसमें मैं ऐड कर दूँगी कंडेंस मिल्क। तो 200 ग्राम कंडेंस मिल्क मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो कंडेंस मिल्क की रेसिपी भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहाँ से देख सकते हैं कंडेंस मिल्क घर पे कैसे बनाते हैं। उसके साथ मैंने इसमें थ्री टेबलस्पून बटर भी ऐड कर दिया है। अब हम दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। तो लगभग एक मिनट मैंने अच्छे से सबको मिला लिया है। अब हम उसमें ऐड करेंगे मैदा। तो 100 ग्राम मैदा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। साथ में मैंने ऐड कर दिया one four teaspoon baking soda और वन टीस्पून यहाँ पे बेकिंग पाउडर मैंने ऐड कर दी है। अब उसी के साथ मैं उसमें ऐड करूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हम बाद में यूज़ करेंगे। अब उसके साथ मैं इसमें ऐड करूँगी चार से पाँच बूंदे वैनिला एसेंस। अब इन सबको मैं एक साथ मिला लूँगी। तो लगभग एक मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स। अब हम उसमें ऐड करेंगे हमारा मिल्क। तो यहाँ पे हमने 150 फिफ्टी एम एल मिल्क लिया था। तो मिल्क हमें एक साथ ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करते हुए हम बैटर बनाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करते हुए एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए हमें स्मूथ बैटर बनाना है।
तो 150 फिफ्टी जितना हमने दूध लिया था पूरा हमने इसमें यूज़ कर लिया है। और थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हमने यहाँ पे एक स्मूथ बैटर बना लिया है। आप देख सकते हैं एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए लगभग पाँच मिनट के लिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है और एक स्मूथ बैटर बन चुका है हमारा। अब हम उसमें ऐड करेंगे सौ ग्राम मावा और उसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। तो इसे थोड़ा सा मिक्स कर लिया है हमने। तो जब तक ये हम मिक्स कर रहे हैं बैटर, तब तक हम साइड में गैस को ऑन कर देंगे और उस पर रख देंगे एक बर्तन जिसमें हम केक को बेक करेंगे और उसमें हम रख देंगे एक रिंग या कोई भी स्टैंड जो आपके पास हो। आप इसकी जगह कटोरी भी रख सकते हैं अंदर और ढक्कन लगा के हम पाँच मिनट के लिए इसे फ्री हीट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम बैटर को बीटर की हेल्प से मिक्स कर रहे हैं। अगर आपके पास बीटर ना हो तो आप चम्मच की हेल्प से इसे बना सकते हैं फ्रेंड्स। लगभग पाँच से सात मिनट के लिए बैटर को एक ही डायरेक्शन में आपको अच्छे से घुमाना है और मिक्स करना है। तो बैटर हमारा रेडी हो चुका है। अब हमने ले लिया है एक केक टीन। केक टीन को मैंने इस प्रकार ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास कोई केक टीन ना हो तो आप किसी भी कुकर के डब्बे में इसे बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं केक टीन में हमारा बैटर ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस प्रकार होनी चाहिए। अब हमारा बर्तन भी फ्री हीट हो चुका है। तो अब हम केक टीन को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो केक टीन को हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम ढक्कन लगाकर 55 मिनट्स के लिए इसे बेक कर लेंगे। तो लो फ्लेम पे हमें इसे 55 मिनट तक बेक करना है। तो 55 मिनट्स यहाँ पे हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब हम एक टूथपिक लेंगे और उसकी हेल्प से चेक कर लेंगे कि हमारा केक बेक हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ रही है, इसका मतलब हमारा केक बेक हो चुका है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो लगभग टेन मिनट्स के बाद हम इसे एक चाकू की हेल्प से टीन से अलग कर लेंगे। तो इस प्रकार दस मिनट बाद हमारा केक ठंडा हो चुका है फ्रेंड्स। याद रखिए हमें ठंडा होने के बाद ही इसे टीन से अलग करना है। तो मैंने इसे एक प्लेट में या किसी भी बर्तन में आपको निकाल लेना है। मैं यहाँ पे आपको प्रेस करके दिखाऊँगी कि हमारा केक कितना सॉफ्ट बना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल सॉफ्ट बना है, बिल्कुल जैसे कि रुई होती है बिल्कुल वैसे ही सॉफ्ट हमारा केक हुआ है। तो आप ज़रूर इसे घर पर एक बार ट्राई कीजिए, बिल्कुल टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर आपको थोड़ी भी हमारी रेसिपी यूज़फुल लगती हो तो हम हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।